Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने घरों में बिल्कुल सुरक्षित होंगे। आज के इस लेक्चर में हम डेटा रिप्रेजेंटेशन में कन्वर्जन को पढ़ने वाले हैं। कल का लेक्चर आप सभी ने देखा होगा तो वहाँ पर भी हमने कन्वर्जन को देखा था, पर यहाँ पर आपके चार कन्वर्जन और बचते हैं, तो उन चार कन्वर्जन को हम फटाफट से इस लेक्चर में कंप्लीट करने वाले हैं। आइए देखते हैं। और आपसे उम्मीद करती हूँ कि अब आप कन्वर्जन में कंफर्टेबल हो चुके होंगे, क्योंकि कल आपने कई सारे कन्वर्जन कर चुके हैं, तो वहाँ पर आपने सीखा होगा कि कैसे हम एक नंबर सिस्टम से दूसरे नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करते हैं, है ना। आइए, ये चार कन्वर्जन कौन-कौन से हैं जो हमें पढ़ना है। आज हमें पढ़ना है डेसिमल का ऑक्टल में परिवर्तन, ऑक्टल का डेसिमल में परिवर्तन, डेसिमल का हेक्साडेसिमल में एंड हेक्साडेसिमल का डेसिमल में परिवर्तन। ये चार कन्वर्जन हमें पढ़ने होंगे, ठीक। एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा आपसे वो देख लेते हैं एक बार। तो एग्जाम में आपसे यहाँ पर एक नंबर दिया रहेगा और यहाँ पर आपको बेस दिया रहता है। क्या दिया रहता है? बेस दिया रहता है। डेसिमल यानी कि बेस टेन, ऑक्टल यानी कि आपका यहाँ पर क्या होगा, बेस एट होगा। कल का लेक्चर अगर आपने पूरा पढ़ा होगा तो आप लोगों को याद होगा कि मैंने बताया था कि किसी भी नंबर सिस्टम का आपका बेस जो है एक्चुअल में होता क्या है। मैंने बताया था कि बाइनरी का जो बेस है, बाइनरी आपका जो नंबर सिस्टम है उसका बेस आपका टू होता है, ऑक्टल जो नंबर सिस्टम है उसका बेस एट होता है, एंड आपका डेसिमल नंबर सिस्टम का बेस जो है वो आपका टेन होता है, एंड हेक्साडेसिमल का आपका सिक्सटीन होता है। तो ये आपने चार बेस पढ़े हुए थे। तो यही मैं आपको कह रही हूँ कि अगर आपसे क्वेश्चन आएगा परीक्षा में तो ये नहीं कहेगा कि आप डेसिमल से ऑक्टल में परिवर्तन कर दीजिए, बिल्कुल नहीं। आपको यहाँ पर क्वेश्चन ऐसा दिया रहेगा, अब आपको यहाँ पर समझना होगा कि यहाँ पर बेस टेन है, दैट मीन्स ये डेसिमल है, और बेस एट यानी कि यहाँ पर ये ऑक्टल है। तो हमें आपका बेस टेन से बेस एट में जाना है, यानी कि डेसिमल से हमें ऑक्टल में जाना है। यही मतलब हुआ ना। अभी आप इस चीज़ में कंफर्टेबल हो चुकी होंगी कि क्वेश्चन आपसे कहना क्या चाहता है। अब आप इस चीज़ को समझने लगे होंगे कि हमें डेसिमल से किस में जाना है, ऑक्टल में जाना है। क्वेश्चन मार्क यहाँ लगा है यानी कि ऑक्टल में जाना है। तो यही हम आज सीखने वाले हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन को आप यहाँ पर लिख लीजिए। क्वेश्चन क्या है, four twenty three point zero thirty one two five, ठीक। ये कुछ इस तरीके से आपको दिया गया है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है और ये आपका बेस एट दिया गया है, ठीक। तो क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखिएगा। ये आपका पॉइंट लगा है, ठीक, ये पॉइंट के पहले का है और ये पॉइंट के बाद का है, दोनों को अलग अलग कर लीजिए। फोर ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर point zero three one two five. इनको अलग अलग इसलिए किया है क्योंकि आप जब कभी भी आपका डेसिमल से ऑक्टल में जाते हैं तो यहाँ पर हमारा पॉइंट के पहले का जो नंबर है उसको हम डिवीजन करते हैं, मतलब डिवाइड करते हैं, और आपका जो पॉइंट के बाद का नंबर है उसमें हम आठ से मल्टीप्लाई करते हैं। आठ से क्यों कर रहे हैं? बिकॉज हमें यहाँ पर ऑक्टल में जाना है। मैंने क्या कहा? मैंने ये कहा है कि जब कभी आपको किस, कुछ इस तरीके का नंबर दिया हो तो आपको यहाँ पर पॉइंट के पहले वाला नंबर अलग लिख लेना है, पॉइंट के बाद वाला नंबर अलग लिखना है। पॉइंट के पहले वाले नंबर में हम क्या करते हैं, डिवीज़न परफॉर्म करते हैं, किससे, आठ से करते हैं। क्यों? क्योंकि हम ऑक्टल में जा रहे हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, पॉइंट के बाद वाले नंबर में हम मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों? क्योंकि हम आठ से मल्टीप्लाई इसलिए करेंगे, हम कहाँ जा रहे हैं, ऑक्टल में जा रहे हैं। यही आपको करते रहना है। कब तक करना है आपको आज मैं दिखाती हूँ कि कब तक आपको ऐसे करते रहना है। ये आपका 423 है, इसमें आपको सबसे पहले आठ से क्या करना है, डिवाइड करना है और रिमाइंडर आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक, रिमाइंडर यानी कि शेषफल जिसे आप हिंदी में कहते हैं, शेषफल आपको यहाँ पर लिखते जाना है। कैसे करेंगे, आठ से डिवाइड करिए, आठ से चार बार करेंगे तो कितना होगा, आठ चौका बत्तीस, पाँच बार करेंगे चालीस, यानी कि आपका फाइव टाइम्स गया। यहाँ पर आपका दो बचता है तो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री हो गया, तो कितनी बार जाएगा अब आपका, अब आपका जाएगा आठ दूना सोलह, यानी कि टू टाइम्स जाएगा। अब क्या रिमाइंडर कितना बचा, चार वो और तीन ये, यानी कि रिमाइंडर आपका सात बचा है ना, सेवन रिमाइंडर बचा। अब ये जो फिफ्टी टू आया है, इस फिफ्टी टू को हम अगेन डिवाइड करते हैं आठ से। किससे, अगेन डिवाइड करते हैं आठ से। आठ से ही क्यों कर रहे हैं, बिकॉज हम ऑक्टल में जा रहे हैं। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको याद रहे कि हम आठ से ही क्यों कर रहे हैं। ओके, फिर आठ से करेंगे तो कितनी बार आपका जाएगा, आठ पंचे चालीस, आठ छः अड़तालीस, यानी कि सिक्स टाइम जाएगा और आपका क्या कितना रिमाइंडर बचेगा, अड़तालीस, यानी कि दो वो और दो ये, यानी कि रिमाइंडर आपका यहाँ पर चार बचेगा। अब आपको छः से डिवाइड करना है, छः को डिवाइड करना है आठ से। आपका जब आप छः को डिवाइड करेंगे आठ से तो आप सभी को पता है कि जब हम छः को डिवाइड करते हैं आठ से तो ये ज़ीरो टाइम जाएगा, तो यहाँ पर ज़ीरो लिख लेना है और रिमाइंडर आपका छः एज इट इज़ ही बचेगा क्योंकि भाग आपका जाएगा ही नहीं, है ना। तो आपने यहाँ पर लिख लिया। अब मैंने आपको ये कहा है कि आपको ये कब तक डिवीज़न करते रहना है, जब तक कि यहाँ ज़ीरो ना आ जाए, जब तक कि यहाँ ज़ीरो ना आ जाए तब तक हमें ये आपका डिवीज़न करते रहना है। तो यहाँ ज़ीरो आ गया, यानी कि अब आपको यहाँ पर रुक जाना है। ठीक, अब आपको क्या करना है, इस नंबर को, ये जो आपके रिमाइंडर आए हैं इसको आपको एक नंबर बनाना है और कहाँ से कहाँ तक जाना है, कहाँ से कहाँ जाना है, आपको नीचे से ऊपर जाना है। नीचे से ऊपर जाएंगे तो क्या बनेगा, सिक्स फोर्टी सेवन बचे बनेगा, है ना। अब ये जो आपने फोर ट्वेंटी थ्री लिया था, फोर ट्वेंटी थ्री आपका किस में था, बेस टेन में था और आपका जो डेसिमल में था। अब आप इसका ऑक्टल जो कन्वर्सन किए हैं वो क्या आया, सिक्स फोर्टी सेवन और यहाँ पर बेस एट आया आया। इतनी चीज़ें आपको समझ में आई, यानी कि आपने जब इतने नंबर का डेसिमल से ऑक्टल में कन्वर्जन किया तो आपको मिलता है सिक्स फोर्टी सेवन, मिलता है ना, सिक्स फोर्टी सेवन आपको मिलता है। अब यहाँ पर आपका इतना हो गया, अब आपको इस वाले को करना है तो इसको मैं हटा दूं, इतना समझ में आया।
अब मैं कर रही हूँ इस वाले को, इस वाले को किस तरीके से करेंगे, जस्ट गिव मी वन मिनट, मैं पॉइंट ही भूल गई, ज़ीरो थ्री वन टू फाइव इस तरीके से आपको दिया है, ठीक है। अब आपको क्या करना होता है, जो आपके पॉइंट के बाद वाला नंबर है उसमें हम आठ से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक। आप यहाँ पर आठ से मल्टीप्लाई करिए, आठ से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितनी क्या आएगा यहाँ पर, आप करके देखिए एक बार, आठ पंचा चालीस, ज़ीरो आया, चार आएगा, आठ दूनी सोलह और चार कितना होगा आपका, सोलह चार बीस, यानी कि यहाँ पर दो होगा, ठीक है। आठ एक कम आठ और दो कितना हो जाएगा दस, तो यहाँ पर एक बचेगा अब आपका, आठ या चौबीस और एक आपका पच्चीस हो जाएगा। कितने अंक पर दशमलव है, दो, दो चार और एक पाँच, दो, दो चार और एक पाँच, यानी कि पॉइंट यहाँ पर आया, यानी कि आपका यहाँ पर पॉइंट टू फाइव यहाँ पर ट्रिपल ज़ीरो आया, ठीक। इतने छोटे से बच्चों की तरह मैं सिखा रही हूँ, अभी आप लोगों को समझ जाना चाहिए कि कैसे करना होता है एक्चुअल में, है ना। अब यहाँ पर इतना आ गया, आपको यहाँ पर ये जो आपका नंबर है इसको अलग लिख लेना है और ये जो आपका नंबर है यहाँ पर इसको अगेन आपको क्या करना है, इसको आपको अगेन आठ से ही मल्टीप्लाई करना है, ठीक। आठ से मल्टीप्लाई करिए, फिर से क्या आएगा आपका यहाँ पर, तीन बार ज़ीरो एज इट इज़ ही होगा। अब आप आठ से करेंगे पाँच में तो ज़ीरो होगा, चार बार जाएगा, आठ से करेंगे आठ दूना सोलह और चार कितना होता है, बीस होता है, होता है कि नहीं। कितने अंक पर आपका दशमलव है, दो, दो चार और एक पाँच, दो, दो चार और एक पाँच, यानी कि टू पॉइंट, यानी कि यहाँ पर आपका टू पॉइंट आपका कितनी बार आ, इतना आपका ज़ीरो आया, ठीक। आपने लिख लिया इसको, समझ आया इतना आप लोगों को कि कैसे किया है। अब यहाँ पर देखिए आपका ये जो आपका पूर्णांक भाग आया वो दो आया, आया कि नहीं आया, तो आपको इसी को करना है। अब आपका यहाँ पर देखिए ज़ीरो ज़ीरो आ गया है, ज़ीरो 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 आ चुका है अब आपका। तो एक चीज़ बताइए, जब आप इसमें आठ से करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा, तो अब आपका करने का मतलब नहीं है, यानी कि आपको तब तक आपसे आपको आठ से मल्टीप्लाई करते रहना है जब तक कि यहाँ पर हमारा ज़ीरो ज़ीरो ना आ जाए। फिर से समझिए मैंने क्या कहा, आपको तब तक आठ से मल्टीप्लाई करते रहना जब तक कि यहाँ पर हमारा ज़ीरो ज़ीरो ना आ जाए, ठीक। अब यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो आ गया, आठ से मल्टीप्लाई करने का कोई मतलब ही नहीं है, ज़ीरो ही आएगा तो ख़त्म हो गया। अब आपको इसको लिख लेना है, लेकिन इसको हमेशा हम ऊपर से नीचे की ओर लिखेंगे, यानी कि आपका ज़ीरो पॉइंट थ्री वन, फिर से मैं भूल गई ज़ीरो को, थ्री वन टू फाइव, इसका जो डेसिमल था इसका ऑक्टल में आया है ज़ीरो टू आया है, ठीक है, बेस एट। इतना समझ आया। अब हम इस पूरे को लिख सकते हैं कि नहीं, इस पूरे को हम लिखेंगे तो हमारा एक्चुअल में क्या बनेगा, देखिए six forty seven, six forty seven point आपका बीच में रहेगा, ज़ीरो टू एट आएगा कि नहीं। इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एक्चुअल में हम करते कैसे हैं, है ना। तो ये बहुत सिंपल था, हालांकि पहली बार आपने किया है तो आपको थोड़ा सा टफ लग रहा होगा, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि पॉइंट के पहले वाले को हमें क्या करना है, पॉइंट के पहले वाला जो है उसके साथ हमें आपका जो है डिवीज़न परफॉर्म करना है, पॉइंट के बाद वाले में हमें मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना है। कब तक करना है आप जान चुके हैं, ओके।
अब हम आपका जो है ये वाला कन्वर्जन आपका हो चुका है, आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट कन्वर्जन देखें हमारा, इसको मैं हटा देती हूँ। नेक्स्ट कन्वर्जन देखिए, नेक्स्ट कन्वर्जन आपसे है कि ऑक्टल का डेसिमल में परिवर्तन। ऑक्टल का डेसिमल में परिवर्तन का मतलब क्या होता है? ऑक्टल का डेसिमल में परिवर्तन का मतलब है, आपसे परीक्षा में क्वेश्चन ऐसा होगा, एक यहाँ पर नंबर दिया होगा, है ना, एक नंबर दिया होगा और ऑक्टल यानी कि बेस एट होगा और यहाँ पर आपसे क्वेश्चन मार्क होगा और यहाँ पर डेसिमल है यानी कि आपको बेस टेन दिया होगा, ठीक, कुछ इस तरीके से आपका होगा। तो आपको समझ में आया कि किस तरीके से आपका बेस से आपको पहचानना होगा कि हमें कहाँ से कहाँ जाना है, ठीक। अब जो क्वेश्चन है उसको एक बार लिख लीजिए। क्वेश्चन आपसे कुछ इस तरीके से है, three twenty seven point four eight is equals to, ये आपको करके दिखाना है। कैसे करेंगे? अब जब आपका इस तरीके का क्वेश्चन होता है और जिसमें आपको ऑक्टल से डेसिमल में जाना है, तब हम क्या करते हैं, तब हम जो आपने एक बार अभी पहले सीखा था उसी तरीके का एक्शन जो है परफॉर्म करना है आपको। किस तरीके का ध्यान आएगा आपको अभी, three twenty seven point four मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया हुआ था, इसको हम लिखते हैं एट की पावर क्या, माइनस वन, इसको हम लिखेंगे सॉरी एट की पावर आपका ज़ीरो, और इसको लिखेंगे हम एट की पावर वन, और इसको हम लिखेंगे एट की पावर टू, और इसको हम लिखेंगे एट की पावर माइनस वन लिखेंगे। क्यों? क्योंकि जो पॉइंट के बाद वाले हैं उनको हम माइनस में लिखेंगे और इनको हम प्लस में लिखते हैं। याद आया आप लोगों को कि ऐसा आप कर चुके हैं? कहाँ कर चुके हैं? मुझे इस चीज़ का कमेंट चाहिए है कि कल आपने ये वाला जो एक्शन है कहाँ परफॉर्म किया है, सभी का कमेंट चाहिए जिन जिन ने पढ़ा हुआ है, ठीक। तो इस तरीके से होता है। फिर मैंने आपको बताया था कि ये जो तीन है इसका हम मल्टीप्लाई करते हैं इसमें, दो का इसमें करेंगे, सेवन का हम इसमें करेंगे, फोर का हम इसमें करेंगे, ठीक। तो थ्री मल्टीप्लाई बाई एट की पावर टू, बीच में प्लस आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई बाई एट की पावर वन प्लस आ जाएगा, सेवन मल्टीप्लाई बाई एट की पावर ज़ीरो, पॉइंट आपका एज इट इज़ रहेगा, फोर इंटू आपका एट की पावर माइनस वन हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर करिए थ्री मल्टीप्लाई बाई ये कितना होगा, सिक्सटी फोर होगा, और ये कितना होगा, सोलह हो जाएगा आपका, सोलह, और ये कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, और ये पॉइंट आपका एज इट इज़ रहेगा, और ये आपका फोर अपॉन एट हो जाएगा। होगा कि नहीं? इतना तो आप लोगों को मैथमेटिक्स आती होगी कि आपका फोर इंटू एट की पावर माइनस वन है तो ये आपका फोर अपॉन एट हो जाएगा, यानी कि वन अपॉन टू, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, है ना। इतना सभी को आता ही होगा, है ना। अब आप मल्टीप्लाई करिए, आप करिए तो को बारह, एक हो जाएगा अठारह उन्नीस, ठीक, वन नाइन्टी टू प्लस आपका सिक्सटीन प्लस आपका सेवन, और ये आपका आ, क्या होगा, पॉइंट फाइव होगा, होगा कि नहीं? इतना आप, आप लोगों को समझ में आया है। अब आपको इनको जोड़ लेना है, इन सभी को जोड़िए तो कितना होगा आप लोगों का, आ, छः और दो आठ, आठ सात सात चौदह पंद्रह के पाँच, यानी कि दो सौ पंद्रह आ जाएगा आपका, और यहाँ पर इतना आ जाएगा, पॉइंट फाइव आपका ऑलरेडी था, यानी कि दो सौ पंद्रह आपका दशमलव पाँच। तो आपका यहाँ पर कन्वर्ट होके क्या आता है, इसका आप किस तरीके से लिखेंगे, three twenty, three twenty seven point four, ये आपका बेस एट था, जब आप इसमें गए टेन में तो आपका ये कुछ इस तरीके से आता है, ठीक। ये आपका फाइव लिखा हुआ है, just give me one minute, इस तरीके से, ठीक। और ये बेस टेन है। समझ में आया आप लोगों को कि इसको हम कैसे करते हैं? थोड़ा सा आप लोगों को लग रहा होगा टफ, लेकिन मैं आपको कहूँगी कि ये जो चार कन्वर्जन है वो थोड़े से याद रखने वाले हैं। बाकी आपने जो पिछली क्लास में पढ़े थे उनमें इतना याद रखने वाला नहीं था, लेकिन जब आप एक दो बार करेंगे कि हम एक नंबर सिस्टम से दूसरे में कैसे जाते हैं, एक शॉर्ट नोट्स बनाएंगे क्रिस्प टाइप का, तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट होता है हमारा डेसिमल का हेक्साडेसिमल में परिवर्तन। कैसे करते हैं हम डेसिमल का हेक्साडेसिमल में परिवर्तन? क्वेश्चन कैसा आएगा पहले तो ये समझिए। नंबर यहाँ पर होगा आपको कुछ इस तरीके से, और उसके बाद डेसिमल यानी कि बेस टेन होगा, हेक्साडेसिमल यानी कि आपको यहाँ पर बेस सिक्सटीन में जाना होगा। कुछ इस तरीके से क्वेश्चन आपका होगा, ठीक। पहचान तो अब आप लेंगे। देखिए ये कुछ इस तरीके का क्वेश्चन है। अब आपको इसको करना है, मैं इसको हटा रही हूँ अभी, एक बार हटा दूँ, अभी तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को। क्वेश्चन क्या है आपसे, two eight six three point two two five, यहाँ पर बेस टेन और आपको जाना है सिक्सटीन में। इसको हम कैसे करेंगे, तो अगेन वही आपको करना है जैसे मैंने अभी आपको सिखाया है। देखिए डेसिमल का हेक्साडेसिमल में परिवर्तन के लिए हम सबसे पहले पॉइंट के पहले वाले को हम यहाँ पर लिखेंगे और पॉइंट के बाद वाले को हम यहाँ पर लिख लेंगे, और उसके बाद जो पॉइंट के पहले का नंबर है उसको हम सिक्सटीन से डिवाइड करते जाते हैं और इसको हम मल्टीप्लाई करते जाते हैं, ठीक। कब तक करना है, जैसे अभी आपने इसमें देखा था बिल्कुल वैसे ही आपको करते जाना है कि कब तक आपको करना है वो समझ में आ ही चुका होगा। जीरो की कंडीशन जब तक नहीं आ जाती है तब तक हमें करते रहना है। तो जैसे आपका टू एट सिक्स थ्री है, इसको आप डिवाइड करिए सिक्सटीन से और रिमाइंडर आप यहाँ पर लिखिए, ठीक है। करिए मेरे साथ। जब सिक्सटीन से करेंगे तो आपका एक ही बार जाएगा, है ना। कितना बचेगा सिक्सटीन से करिए तो आठ ये और आपका चार वो, यानी कि बारह, यानी कि यहाँ पर ट्वेल्व बचा, वन ट्वेंटी सिक्स हो गया। तो कितनी बार जाएगा, सोलह पंचासी, सोलह छंग छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, यानी कि सात बार जाएगा, है ना। एक सौ बारह, एक सौ बारह का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर कितना बचेगा आपका, अब देखिए एक बार इसको, तो यहाँ पर फोर बचेगा और यहाँ पर कितना बचेगा, वन बचेगा और यहाँ पर तीन हो जाएगा। सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह अट्ठा एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, यानी कि आठ बार जाएगा। एक सौ अट्ठाईस का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर कितना होगा, कितना बचेगा यहाँ पर पंद्रह, तो रिमाइंडर आपका पंद्रह आया आपको। इतना तो कैलकुलेशन कर लेते होंगे ना, तो यहाँ पर आपका रिमाइंडर फिफ्टीन आया। अब इसको हटाइए, अब यहाँ पर 178 है आपका, कितना है 178। अब इसको आप फिर से 16 से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, 16 से एक बार जाएगा, अगेन आपका यहाँ पर एक बचा और ये 8 आपका था, एक बार जाएगा और आपका रिमाइंडर कितना बचेगा, दो ही बचेगा ना, हाँ दो बचेगा यहाँ पर, तो आपने रिमाइंडर दो लिख लेना है। अब आप फिर से करेंगे, फिर से करेंगे तो आपका यहाँ पर 11 है और यहाँ पर आपका क्या है 16 है, 16 से करेंगे तो आपका यहाँ पर ज़ीरो टाइम जाएगा और रिमाइंडर आपका 11 ही आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं? यानी कि आपने देखा कि आपके रिमाइंडर कुछ इस तरीके से बचते हैं। लेकिन आपने हेक्साडेसिमल में एक चीज़ सीखी थी कि जब भी हेक्साडेसिमल में हमारा नाइन के बाद से जो नंबर आते हैं तो उनको हम कोड से रिप्रेजेंट करते हैं। सो कैसे रिप्रेजेंट करते हैं आप सभी को पता है, मैं बताई हुई थी आपको। टेन जो है आपको उसको रिप्रेजेंट करना है ए से, उसके बाद एलेवन जो है उसको रिप्रेजेंट करना है हमें बी से, ट्वेल्व को हमें रिप्रेजेंट करना है सी से, आपका ट्वेल्व के बाद थर्टीन आता है, थर्टीन को रिप्रेजेंट करना है डी से, फोर्टीन को हमें रिप्रेजेंट करना है ई से, एंड आपका लास्ट होता है फिफ्टीन, एंड फिफ्टीन को रिप्रेजेंट करना है एफ से। हमें एफ तक जाना है। दैट मीन्स यहाँ पर आपको समझ में आ चुका होगा कि हमें फिफ्टीन को लिखना है एफ, है ना, टू को एज इट इज़ लिखेंगे, एलेवन को हम क्या लिखेंगे बी। हम कैसे जाएंगे, हम जाएंगे नीचे से ऊपर की ओर, यानी कि बी बी टू एफ, ठीक है। यानी कि आपका जो इतना नंबर है टू एट सिक्स थ्री, इसका जब आपने हेक्साडेसिमल किया तो वो आया है आपका बी टू एफ आया है। क्या आया है, बी टू एफ आया है। क्या मैं इतने नंबर को आपका हेक्साडेसिमल में बी टू एफ लिख सकती हूँ? आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं, बिल्कुल सही है। अब हमें इतने नंबर को करना है, आइए इसको भी देखते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको करना होगा आपका मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन करना आता है ना आप सभी को, कैसे करते हैं आइए देखते हैं। ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव है, इसको हम सोलह से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। करके देखिए कितना आता है, तो सोलह पंचे अस्सी, आठ होगा, सोलह दूनी बत्तीस और आठ कितना होता है चालीस, चार होगा, सोलह दूनी बत्तीस और चार छत्तीस होगा। कितने अंक पर दशमलव तीन पर, यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स आया आपका। थ्री पॉइंट सिक्स आने का मतलब क्या हुआ यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि ये जो है आपका तीन तो पूर्णांक हुआ तो तीन को अलग लिख लेना है, और जो पॉइंट सिक्स है हमारा, इस पॉइंट सिक्स को हमें क्या करना है, फिर से करना होगा। पॉइंट सिक्स को सिक्सटीन से करेंगे तो कितना आएगा आपका, पॉइंट सिक्स को सिक्सटीन से करेंगे तो आपका सोलह छः छियानवे, यानी कि नाइन पॉइंट सिक्स हो जाएगा, है ना। अगेन आपका कितना होगा, सोलह छः छियानवे ही तो होता है ना, कुछ गड़बड़ कर रही हूँ क्या मैं, एक बार देखते हैं। यानी कि अब आपका ये रिपीट हो रहा है, हाँ हाँ इसका आपका रिपीट हो रहा है। देखिए पॉइंट सिक्स अगेन आपका आएगा, फिर से सिक्सटीन से करेंगे तो वही नाइन पॉइंट सिक्स आपका अगेन रिपीट होता जाएगा, होता जाएगा। तो अब आपको इस प्रोसेस को यहीं पर रोक देना है, हल कर देना है। क्यों? क्योंकि ये रिपीटेशन हो रहा है। या तो आपका रिपीटेशन आ जाए या फिर आपका जीरो वाली कंडीशन आ जाए तो आपको रुक जाना है। आप सभी को समझ में आ रहा है ना मैंने क्या बोला, मैं एक बार फिर से करके देख, दिखाती हूँ आपको मैंने क्या बोला एक्चुअल में। मल्टीप्लाई करिए, आप लोगों को मल्टीप्लाई करना आता है ना, सोलह पंचे अस्सी यानी कि ज़ीरो, हासिल का कितना आया एट, एट आया, सोलह दूनी बत्तीस और आठ चालीस यानी कि यहाँ पर चार बचेगा। अब आपका सोलह एक, सोलह दूनी बत्तीस और चार कितना होता है छत्तीस, तो थ्री पॉइंट सिक्स आएगा ना यहाँ पर। देखिए थ्री पॉइंट सिक्स, बाकी ज़ीरो का तो कोई मतलब बनता ही नहीं है, यहाँ पर कोई मतलब ही नहीं है। अब हमें यहाँ पर बाद वाले नंबर को, मैंने बताया था ना, बाद वाले नंबर को हम सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे। इसको हटाइए क्योंकि इसको तो हम पूर्णांक को हम लिखते हैं ना। आप लोगों को याद आ रहा कि हमें पूर्णांक को लिखना है, पॉइंट वाले को हमें मल्टीप्लाई करना है। पूर्णांक को लिखते जाइए और पॉइंट वाले को मल्टीप्लाई करते जाइए। सिक्सटीन से करेंगे सोलह छंग छियानवे यानी कि नाइन पॉइंट सिक्स आया। मैंने आपको कहा है पूर्णांक को ले लीजिए और पॉइंट वाले को फिर से कर दी करिए तो आपका क्या होगा सिक्सटीन यानी कि आपका सोलह छंग छियानवे, अगेन छियानवे। तो आपने क्या कहा, पॉइंट को हटाइए, पूर्णांक को लीजिए, पॉइंट वाले को हम मल्टीप्लाई करते हैं सिक्सटीन से, तो वही रिपीट होके तो आ रहा बाबा। तो रिपीटेशन जहाँ हो वहाँ से हमें नहीं करना है, वन जहाँ जहाँ पर आपका ज़ीरो आ जाए वहाँ से नहीं करना है। रिपीटेशन और ज़ीरो की कंडीशन में हमें रुक जाना है, वहाँ पर हमारा प्रोसेस ख़त्म हो जाता है, ठीक। यानी कि आपका यहाँ पर थर्टी नाइन आता है। इसको हमें हमेशा ही कैसे लिखना है, ऊपर से नीचे के, इसमें हमें कुछ भी ऐसा करना नहीं है, लेकिन आपका डिवीज़न वाले में हमें ऐसा करना होता है। यानी कि आपका टू टू फाइव का कितना आता है, थर्टी नाइन आता है। तो आप इसको किस तरीके से लिख सकते हैं, B two F, B two F point three nine आपका बेस सिक्सटीन होगा, ठीक। इतना आप लोगों को समझ में आया है कि कैसे हमने किया है। अब हम जो लास्ट कन्वर्जन है उसको पढ़ लेते हैं। थोड़ा सा आप लोगों को टफ लग रहा होगा, मैं इस सिचुएशन को समझ सकती हूँ बिकॉज आपने आज से पहले नहीं पढ़ा है। तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट ये करूँगी कि आप जिस एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हैं पहले उस एग्ज़ाम को देखिए कि उसमें आपका कहाँ तक पूछा जा रहा है। कभी-कभी बहुत सिंपल पूछ लिया जाता है, इतना टफ बहुत ही मुश्किल में आपसे पूछा जाएगा, तो आप अपने एग्ज़ाम के हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट है हमारा कि हेक्साडेसिमल का डेसिमल में परिवर्तन। हेक्साडेसिमल का डेसिमल में कैसे करते हैं, आप लोगों को मन में आ रहा होगा कि फिर मैं क्यों सिखा रही हूँ। देखिए मेरा तो फ़र्ज़ है सिखाना, मुझे तो सारा सिखाना पड़ेगा, नहीं तो स्टूडेंट्स को ये लगेगा कि मैंने इसको छोड़ दिया, इसका मतलब ये सब एडजस्ट नहीं करते। ना बाबा, एडजस्ट सब करता है, लेकिन आप लोगों के एग्जाम में क्या पूछा जा रहा है ये आपको देखना होगा, ओके। और बाकी तो मैं बताने के लिए हूँ ही कि क्या पूछा जाता है क्या नहीं, ठीक। तो हेक्साडेसिमल का डेसिमल में परिवर्तन किस तरीके से करेंगे, आइए देखते हैं इसको भी। इसके लिए आपको सबसे पहले क्वेश्चन को लिख लेना है बी सी नाइन एट, ये आपका सिक्सटीन था बेस, और यहाँ पर आपको डेसिमल में जाना है। सो कैसे हम जाते हैं इसको देखते हैं, ठीक है। देखिए इसके लिए आपको मैं कहूँगी कि जैसे अभी आपने थोड़ी देर पहले किया था वैसे ही आपको करना है। बी, बी यानी कि आपका इलेवन होता है यहाँ पर, सी आपका क्या होता है ट्वेल्व होता है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए ये नाइन जो है इसको आप क्या लिखेंगे सिक्सटीन की पावर ज़ीरो, सी को आप क्या लिखेंगे सिक्सटीन की पावर वन, बी को आप क्या लिखेंगे सिक्सटीन की पावर टू और एट को क्या लिखेंगे सिक्सटीन की पावर माइनस वन। इतना आप लोगों को समझ में आया।
ठीक, अब मैंने क्या कहा था कि इसको b को मल्टीप्लाई करिए 16 की पावर टू से, b को मल्टीप्लाई करेंगे हम 16 की पावर टू से, बीच में प्लस आएगा, c को मल्टीप्लाई करेंगे 16 की पावर वन से, बीच में प्लस आएगा, और नाइन को हम मल्टीप्लाई करेंगे 16 की पावर ज़ीरो से, बीच में आपका यहाँ पर पॉइंट आएगा, और एट को हम मल्टीप्लाई करेंगे 16 to the power minus one से। बी का कोड क्या है आपका 11 है, 11 मल्टीप्लाई बाई 16 टू पावर टू, और सी का कोड कितना है आपका 16 की पावर वन मल्टीप्लाई बाई 16 की पावर, सॉरी सॉरी सी का कोड आपका यहाँ पर कितना है, आई एम सो सॉरी, यहाँ पर 12 है। अब आपका यहाँ पर ये वन होगा और यहाँ पर plus nine multiply by sixteen to power zero, eight multiply by sixteen to the power minus one. ठीक, इसको सॉल्व करिएगा, जो आएगा वो आपका आंसर होगा। ठीक है, सो यहाँ पर आज आपका डेटा रिप्रेजेंटेशन चैप्टर ख़त्म होता है और आगे हम जो पढ़ने वाले हैं वो चैप्टर है आपका सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो हम कल के लेक्चर में उसको शुरू करने वाले हैं। आशा करती हूँ कि आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक करना एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।